व्रत के लिए आज चार फ्लेवर्स में मखाना बनाएंगे। चाय के साथ में शाम के टाइम अच्छे लगते हैं और हेल्दी भी होते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पर मैंने मखाने लिए हैं, तो मैंने दो कप भरकर मखाने लिए हैं, क्योंकि चार फ्लेवर्स में बना रहे हैं ना, तो दो कप लिए हैं। आपको जितना रिक्वायरमेंट है आप उस हिसाब से मखाने ले लीजिए। एकदम लो फ्लेम पर हम इसे लगातार चलाते रहेंगे, छोड़ना नहीं है, वरना क्या होता है कि ये चिपक जाते हैं, कढ़ाई से जल जाते हैं। तो दो तीन मिनट मैंने इसे पकाया है और उसके बाद ऐसे ब्रेक करके देखेंगे, अगर ये अच्छे से टूट नहीं रहा है, क्रश नहीं हो रहा है, तो इसे दो तीन मिनट के लिए और लगातार चलाते हुए हम भून लेंगे, रोस्ट कर लेंगे। उसके बाद तोड़कर देखेंगे, अगर ये बढ़िया से टूट रहा है, ऐसे ब्रेक हो रहा है, क्रिस्पी अगर ये हो गया है, तो फिर हम गैस को बंद कर देंगे। उससे ज़्यादा हम इसे नहीं भूनेंगे, नहीं रोस्ट करेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम एक क्लासिक मखाना बनाते हैं, जिसके लिए पैन में हमने एक चम्मच घी लिया है। घी को थोड़ा ऐसे फैला देंगे पैन में, फ्लेम एकदम लो पर रखेंगे। उसके बाद थोड़े से मखाना ले लेंगे जितनी भी ज़रूरत होगी। सेंधा नमक डाल देंगे जो व्रत वाला नमक होता है, और आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। लो फ्लेम पर हम इसे मिक्स करेंगे। तब तक मिक्स करना है जब तक काली मिर्ची और नमक जो है वो मखानों के ऊपर अच्छे से चिपक नहीं जाता। बस जैसे ये हो जाएगा उसके बाद गैस को बंद कर देंगे और ये सर्व करने के लिए तैयार है। चलिए आगे बढ़ते हैं, मिंटी मखाना बनाते हैं। इसके लिए पैन में एक चम्मच घी ले लेंगे और उसके बाद इसमें मखाने डाल देंगे। जितनी ज़रूरत हो उतने ही रोस्ट किए हुए जो मखाने हैं वो डालिए। उसके बाद सेंधा नमक डाल देंगे थोड़ा सा, और यहाँ पर मेरे पास में पुदीने का पाउडर है तो वो एक छोटा चम्मच मैं डाल रही हूँ। मिक्स करेंगे लो फ्लेम पर और तब तक मिक्स करेंगे जब तक नमक और पुदीना जो है वो मखानों के ऊपर अच्छे से चिपक नहीं जाते, स्टिक नहीं हो जाते। जैसे ये हो जाएगा ये भी बनकर तैयार हो जाएगा। पुदीने का जो फ्लेवर है वो बहुत अच्छा आता है मखानों के साथ में। चलिए आगे बढ़ते हैं और मखाना चीवड़ा बनाते हैं। ये मेरा बहुत फेवरेट है। दो चम्मच मैंने इसके लिए यहाँ पर घी लिया है, फ्लेम को लो पर रखा है। थोड़े से पीनट्स डालेंगे, मैंने वन फोर्थ कप पीनट्स लिया है। और पीनट्स को यानी मूंगफली को हम लो फ्लेम पर लगातार चलाएंगे तब तक जब तक इनका कलर चेंज नहीं हो जाता, ये अच्छे से भुन नहीं जाते। जैसे ये हो जाएगा, आठ से दस इसमें मैंने काजू डाले हैं। थोड़ा सा जो सूखा हुआ नारियल होता है वो लिया है, दो हरी मिर्चें और थोड़े से करी पत्ता लिए हैं। इन्हें भी एक से दो मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पर हम लगातार चलाते हुए भून लेंगे। उसके बाद जितने भी मखाने चाहिए आपको, आप उतने मखाने डाल दीजिए जो हमने रोस्ट करके रखे हुए थे। सेंधा नमक यानी व्रत का नमक डाल देंगे, एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। इस टाइम पर आप चाहें तो पुदीने का पाउडर भी इसमें डाल सकते हैं।
बस इसे मिक्स करेंगे और जैसे ही सारे मसाले इन सब पर लग जाएंगे, ये भी सर्व करने के लिए तैयार है। अगर आप व्रत के लिए नहीं बना रहे हैं तो आप इसमें और मसाले भी ऐड कर सकते हैं। चलिए अब मीठा मीठा मखाना बनाते हैं, जिसके लिए एक चम्मच घी लिया है पैन में और थोड़ा सा मैंने गुड़ लिया, लगभग एक चौथाई कप मैंने गुड़ लिया है, जिसे मैंने छोटा-छोटा काट लिया है। आप चाहें तो जैगरी पाउडर यानी गुड़ का पाउडर भी ले सकते हैं। एकदम लो फ्लेम पर हम इसे लगातार चलाएंगे। कहीं पर भी आपको लगे कि गैस बहुत ज़्यादा गर्म हो गया है, पैन जो है वो गर्म हो गया है, तो उस टाइम पर आप गैस को बंद कर सकते हैं। जैसे ये पूरी तरीके से मेल्ट हो जाएगा, इसमें मखाने डाल देंगे और साथ ही मैंने इसमें भुनी हुई मूंगफली भी डाली है, जिसे मैंने दरदरा पीस लिया था। बस इसे मिक्स करेंगे। जैसे ही गुड़ और पीनट्स जो है वो मखाने के ऊपर लग जाएंगे, हमारा मीठा मीठा मखाना भी बनकर तैयार हो जाएगा। इन चारों में से आपको सबसे अच्छा कौन सा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। जल्दी मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।